हेलो फ्रेंड आज मैं आपको पताने जा रहा हूंगी किस तरीके से आप स्टैंप साइज फोटो के जरिये निकाल सकते हैं तो मेरे चनल में आप सभी का स्वागत है रन एंटेटेन्मेंट यह देखिए यह है के नूं का यह मेरा सेट अप है और यह है मेरा के नूं का सेल्फ अब यह यह निकल चुक है यह साइज दीखा रही है कस्टम साइज है इसको हम चैनल स्टैंप साइज का सेटिंग करते हैं कस्टम साइज में हम जैसे आप जानते हैं कि स्टैंप साइज के लिए उसका लेंद और विड़्ट होता है 25 mm टूटी अमने 25 mm और 20 mm दोनों सेटिं कर दिया है देखे ये फोटो और स्कर्ण किया हो गया अब इसको प्रिंट मार देते आए अल्रेड़ी कॉप्त है इसलिए वह दिखा रहा है कि अब भी किर ओट्रिस नहीं है तो हमने अवंट सब्सक्राइब बंद करते हैं और ओके दबा देते हैं इसका प्रोसेस स्टार्ट हो गया अब यह स्टेम साइज फोटो प्रिंट करके दिखाएगा स्टेम से फोटो का साइज होता है 25 mm मिन्स आपका लेंद रहेगा लेंद रहेगा 25 mm और बीट रहेगा 20 mm यह देखिए फर्स्ट प्रिंट हो गया इसमें इसमें वन टू त्री फोर फाइज सेवें एट नाइन टेन लेवन ट्रीं फिटीन पंदरा फोटो आता है मने एक पोस्ट कट साइज फोटो जो फो चार इं इसका है जिसका साइज 25 mm-20 mm देखिए आप देख सकते हैं इसमें तो 15 फोटो आ चुका है एक दो तीन चार पांच एक दो तीन पाइट रिजर 15 देखिए प्रिंट क्वालिटी भी बहुत बढ़िया होता है यह निकला देए चलो हम एक और बर सेकंड फोटो निकल के दिखाते हैं यह पूटो फोटो निकाल कि देखिए अब्यादक या फोटो पॉटो साइज ऊत्तर के हैं सब कुछ होगार अब यह सिक्न फोटो भी आपके लिए प्रिंट होगे निकलने वाला देखिए वही पोस्ट कट साइज फोटो है जो 4 x 6 इंच का है नॉर्मल पेपर है इस सेल्फी के लिए इतने ही यही साइज के फोटो को पोस्ट कट फोटो आते हैं इसमें भी वही स्टेम साइज फोटो 25 mm by 20 mm लास्टो व्हास्ट प्रोसेस चल रहा है एक प्रिंट о के बाहर निकल गया इसमें भी आप स्वाउं जानि नेखyssवा जीन डंचेम साइज है यह 15 पोटो बनने कल चुका है यह 15 फोटो वह 15 फोटो आगा स्टंत सकास्ताइज है थैं इसमीरषैन का ह।